हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे नए ब्लॉग में। तो आज मैं बहुत ही tasty tasty खाना बनाने वाली हूँ और मैं अपनी मम्मी पापा की बहुत ही tasty सी recipe आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दोपहर में बना रही हूँ करेले का भरता, क्योंकि करेले हमारे यहाँ बहुत ही सस्ता मिल रहा था तो मैंने सोचा करेले का भरता बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे मसाले तैयार कर लिए हैं। मसाले में मैंने लिए लहसुन, अदरक, साबुत लाल मिर्च, जीरा, काली मिर्च, इन सभी को हमने पीस लेना है। कढ़ाई के अंदर हमने तेल डाल देना है। तीन पतले कटे हुए हमने प्याज डालकर हल्का सा नरम होने तक इसको भून लेना है। हमारा जो प्याज है अच्छे से नरम हो चुका है। अब जो हमने मसाले पीस के रखे थे वो डाल देना है। फिर हमने डाल देना है धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, चाट मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे ही सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे, हमने दो पतले कटे हुए मैंने यहाँ पे बड़े साइज़ के टमाटर लिए, दो पतले काट के डाल दिया मसाले के अंदर और ढक के हमने मसाले को अच्छे से भून लेना है। जैसे ही मसाला अच्छे से भुन जाएगा, दो चम्मच हमने बेसन को भी अच्छे से भून लेना है साइड में। उसके बाद मसाले के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, जो हमारा मसाला होता है वो हल्का सा थिक हो जाता है। करेले के अंदर भरने में बहुत ही आसानी होता है। और यहाँ पे मैंने करेले को छील के धो के इसको दो दो पीसेज में कट करके रख दिया है और बीच से मैंने कट कर दिया है ताकि इसके अंदर मसाले अच्छे से भर सकें। तो यहाँ मैं करेले के अंदर अच्छे से मसाला भर रही हूँ। सारे हमारे करेले के अंदर अच्छे से मसाला भर चुका है। अब इसको हमने पकाना है कुकर के अंदर। कुकर के अंदर बस दो सीटी में ये फटाफट से पक जाता है। तो मैंने थोड़ा सा तेल ज़्यादा डाला है क्योंकि ये तेल के अंदर ही पकता है और दो चम्मच मैंने पानी डाल दिया है। सारे करेले को डालकर दो सीटी लगा दिया है और ये हमारा करेले का भरता बनकर तैयार है, या Bharwa karela भी बहुत लोग बोलते हैं। ये जल्दी ख़राब नहीं होता, आप दो से तीन दिन तक आराम से खा सकते हो। बहुत ही tasty लगता है खाने में, बिल्कुल अचार की तरह लगता है। शाम के समय मैं छत पे आ गई थी थोड़ा सा वॉक करने के लिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में वॉक करना बहुत ही अच्छा होता है। सारे बच्चे यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे थे। फिर मैं नीचे आई तो नीचे देखा तो हल्की हल्की बारिश होने लग गई और धूप भी निकल गई तुरंत ही के तुरंत। वीडियो की स्टार्टिंग में मैं आपको बताई थी कि अपने papa mummy ki बहुत ही tasty वाली recipe आपके साथ शेयर करूंगी। जो भी एक बार खा लेते हैं उनकी तारीफ करते हुए नहीं थकते, दोबारा खाने के लिए भी बोलते हैं। तो सबसे पहले हमने रेड चिली और गार्लिक को पीस लेना है। फिश को मैंने अच्छे से धो लिया है, उसके अंदर हल्दी, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया और जो हमने चिली और गार्लिक का पेस्ट बनाया था वो डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। पूरे मछली के अंदर तक अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। उसके बाद हमने इसको शैलो फ्राई करना है। थोड़े से तेल में हमने डाल देना है और दोनों साइड से बिल्कुल क्रिस्पी गोल्डन होने तक अच्छे से हमने फ्राई कर लेना है। यहाँ देखिए हल्का हल्का जो मछली के ऊपर है कलर आ चुका है, मतलब हमारी जो फिश है बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इनको निकाल लेना है। उसके बाद मछली का मसाला तैयार करेंगे। तो मैंने टमाटर, रेड चिली, गार्लिक, धनिया, सरसों, जीरा, काली मिर्च और प्याज ले लिया है। उस सभी को पीस लेना है और तेल के अंदर हमने मेथी डाल देना है, हल्का सा मेथी को चटकने देना है। उसके बाद जो हमने मसाले पीसे थे वो डाल देना है। फिर हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मसाले को मिक्स करेंगे। जैसे ही मिक्स हो जाएगा इसको ढक देना है मसाले को अच्छे से भूनने के लिए। बीच बीच में एक दो बार चला लेना। और यहाँ जो हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है, ये देखिए तेल भी साइड से छोड़ने लग गया है। अब इसको एक बड़े से कढ़ाई में ट्रांसफर कर देना है क्योंकि हम ग्रेवी वाला बना रहे हैं। सारे मसाले डालकर हमने पानी डाल देना है जितना आपको ग्रेवी चाहिए। ग्रेवी में एक उबाल आ जाएगा तो जो हमने फ़िश फ्राई किया था वो सारी फ़िश हमने इसके अंदर डाल देना है और एक दो बार अच्छे से चला के इसको ढक देना है पाँच से छः मिनट के लिए, मीडियम फ्लेम पर। ऊपर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया है, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पाँच से छः मिनट के बाद आपकी जो फ़िश है बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ देखिए पाँच से छः मिनट हो चुका था, मैंने फ्लेम को बंद कर दिया था और ये हमारी जो फ़िश है बनकर तैयार है। आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपके मम्मी पापा की कौन सी ऐसी recipe है जो आपको बहुत ही tasty लगती है और आपको बार बार खाने का मन करता है, कमेंट करके ज़रूर बताना। फ़िश बनकर तैयार हो चुका है और यहाँ मेरी ननद रोटी बना रही थी। फ़िश बनाने के बाद मैंने यहाँ पे सैंडविच की तैयारी की, क्योंकि मैं फ़िश नहीं खाती हूँ तो अपने लिए मैं वेज सैंडविच बना रही थी। तो कुछ उबले हुए आलू रखे हुए थे और सब्जियाँ रखी हुई थी, उनको मैंने कट कर लिया था, आपस में मिक्स कर लिया। थोड़ी सी मैंने सॉसेस डाल दिया, मैंने यहाँ पे शेजवान सॉस डाला है, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया था और अच्छे से हमने इन सभी को मिक्स कर लेना है। आपके घर पे नॉनवेज बना होता है, आप नॉनवेज नहीं खाते तो अपने लिए क्या बनाते हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ मैंने ब्रेड के ऊपर सारी सब्जियाँ लगा दिया, थोड़ी सी मैंने चीज़ ग्रेट कर दिया था। दोनों साइड बटर लगाकर इसको क्रिस्पी होने तक अच्छे से हमने सेक लेना है। बहुत ही tasty लगता है, इस recipe को भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ।